हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए health ok sachet की जानकारी लेके आई हूँ। यह मैनकाइंड कंपनी द्वारा निर्मित की गई है और यह बहुत जल्दी आपके शरीर की कमजोरी को दूर करता है। इसमें multivitamins, minerals, amino acids, zinc pyrithione और कार्बोहाइड्रेट्स, जिनसेंग और कैफीन है। यह किस तरह से हमारे शरीर के लिए बहुत ही उपयोगी होते हैं, इसकी जानकारी मैं आपको देने जा रही हूँ। और जानकारी देने से पहले मैं आपको एक बार याद दिला दूँ कि अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि मेरे आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके और यह बिल्कुल फ्री भी है। तो आइए हम आगे बढ़ते हैं। इसमें मल्टीविटामिन है जो सबसे अच्छा पूरक आहार है और इसमें घुलने वाले विटामिन ए, डी, ई, के और पानी में घुलनशील vitamin B one, B two, B six और बी ट्वेल्व और विटामिन सी और फॉलिक एसिड, नियासिन और बायोटिन होते हैं। यह सभी त्वचा के स्वास्थ्य, बाल के झड़ने को रोकने में सुधार और चोट के जोखिम से बचाता है और हड्डियों का विकास करता है। साथ ही प्रतिरक्षा, एकाग्रता, शरीर ऊर्जा का स्तर भी बढ़ाता है। मिनरल्स जैसे मैग्नीज, कैल्शियम, लोहा, क्रोमियम, बोरान होते हैं। यह सामान्य शरीर स्वास्थ्य और हड्डियों के स्वास्थ्य, शरीर के विकास और हृदय स्वास्थ्य, साथ ही साथ हार्मोन संतुलन में सुधार और मांसपेशियों की ताकत इससे बढ़ जाती है। और अमीनो एसिड है जो शरीर के मांसपेशियों के निर्माण की प्रक्रिया, पेट की चर्बी घटाने में मदद और अंगों, त्वचा और बालों के विकास के लिए काम आता है। तो इस तरह से इसमें जिंक पायरिथियोन भी है। यह मुख्य रूप से रूसी में और खुजली, फ्लाकिंग, स्केलिंग और बालों के झड़ने को रोकने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसमें कार्बोहाइड्रेट्स है जो ऊर्जा की दैनिक ज़रूरतों को पूजा पूरा करने के लिए और ऊर्जा का आम स्रोत है। यह ऊर्जा बढ़ाने, वजन में कमी, मोटापा रोकने और दिल दिमाग स्वस्थ रखने, साथ ही साथ स्वस्थ पाचन तंत्र को बनाए रखने और मस्तिष्क स्वास्थ्य के लिए भी उपयोगी होते हैं। इसमें जिनसेंग यह कैंसर, थकान, हृदय रोग, मधुमेह और उच्च रक्तचाप, हेपेटाइटिस और रजोनिवृत्ति के लक्षण के समस्याओं के इलाज में भी इसका उपयोग किया जाता है। साथ ही साथ इसमें कैफीन है। यह मधुमेह, लीवर और सिरोसिर स्ट्रोक का खतरा कम करने और दर्द और डिसऑर्डर को कम करना, साथ ही साथ त्वचा की जलन, रेडनेस, खुजली को कम करना, मांसपेशी घावों को कम करना, इसके लिए यह बहुत उपयोगी होता है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से इस पाउडर में बहुत ही लाभदायक मिनरल्स और मल्टीविटामिन्स वगैरह है, तो यह आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही लाभदायक है। इसका उपयोग आप दिन में एक बार कर सकते हैं और इसका इस्तेमाल बहुत ही आसान है। इसे, इस सैशे को आप एक गिलास पानी में डालकर और सिंपल पानी लेकर आप अच्छे से मिलाकर आप इसे तुरंत पी सकते हैं। अगर आप इस तरह के मल्टीविटामिन्स और मिनरल्स वगैरह आप पहले से ही इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसका इस्तेमाल करने से पहले आप एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें और इसे उन लोगों को नहीं लेना चाहिए जो गुर्दे की बीमारी या रक्त के थक्कों या इस तरह से किसी गंभीर बीमारी से पीड़ित हैं तो भी आप इसका उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। इस, इसका इस्तेमाल आप खाने के बाद कर सकते हैं और इसकी ज़्यादा खुराक नहीं लेनी चाहिए क्योंकि इससे कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे पेट ख़राब, पेट फूलना, झुनझुनी या पेट दर्द, इस तरह से कुछ परेशानियां हो सकती हैं। तो इसका ज़्यादा मात्रा में उपयोग नहीं करना चाहिए। और जो अति संवेदनशीलता की बीमारी से पीड़ित हैं या फिर गर्भवती हैं या गर्भवती होने की योजना बना रहे हैं तो भी उनको डॉक्टर की सलाह से ही इस तरह के मल्टीविटामिन्स और मिनरल्स से युक्त पाउडर का इस्तेमाल करना चाहिए। वैसे तो यह सुरक्षित है, पर आप फिर भी डॉक्टर की सलाह से ही इस्तेमाल करें। तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।